नमस्कार दोस्तों, Bharat ek soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, लोकसभा चुनाव का रण अब अपने अंतिम दौर में है। केवल एक चरण का मतदान होना बचा है। सातवें चरण में दोस्तों तेरह लोकसभा सीटों पर मतदान होना है uttar pradesh में, और ये सीटें सारी की सारी पूर्वांचल से आती हैं। इस चरण के चुनाव में दोस्तों BJP के लिए खतरे की घंटी बज रही है। कुछ ऐसी सीटें हैं जिन पर BJP को खूब पसीना बहाना पड़ रहा है। दोस्तों, हम आपको उन उन सीटों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां BJP फंसी हुई दिखाई दे रही है, और ये बात हम दोस्तों हवा में नहीं कह रहे। आंकड़ों को अगर गौर से देखें और उसको समझने की कोशिश करें तो पता चलता है वाकई BJP के लिए इन सीटों पर जीतना काफी मुश्किल दिखाई पड़ता है। सबसे पहले दोस्तों ये जान लेते हैं कि आखिर वो कौन-कौन सी सीटें हैं जहां पर सातवें चरण में मतदान होना है। महाराजगंज, गोरखपुर, कुशीनगर, देवरिया, बांसगांव, घोसी, सलेमपुर, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, वाराणसी, मिर्जापुर और रॉबर्ट्सगंज। ये वो तेरह लोकसभा सीटें हैं दोस्तों जहां पर सातवें चरण में यानी कि एक जून को मतदान होना है। दोस्तों, इनमें से तीन सीटें ऐसी हैं जहां पर BJP के लिए चुनाव फंसा हुआ दिखाई दे रहा है, और वो सीटें हैं दोस्तों घोसी, बलिया और गाजीपुर। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, अपने इस वीडियो में हम पूरा विश्लेषण करने जा रहे हैं। दोस्तों, इन सीटों पर हुए पिछले दो चुनावों पर नजर डालें तो तस्वीर काफी हद तक साफ होती दिखाई देगी। 2022 विधानसभा चुनाव में इन तीनों क्षेत्रों की 15 विधानसभा सीटों में से सिर्फ दो ऐसी सीटें थीं जहां पर BJP जीत सकी थी। हालांकि दोस्तों, हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि 2022 के विधानसभा चुनाव में ओपी राजभर samajwadi party के पाले में थे और अब 2024 के चुनाव में ओपी राजभर BJP के पाले में खड़े दिखाई दे रहे हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर पिछली बार के हुए लोकसभा चुनाव की हम बात करते हैं, यानी साल 2019 के लोकसभा चुनाव का रिजल्ट देखें तो भी वो रिजल्ट अपने आप में बहुत कुछ कहते हैं। पिछली बार के लोकसभा चुनाव में घोसी और गाजीपुर में BJP को हार का सामना करना पड़ा था। 2019 के लोकसभा चुनाव में इनमें से घोसी और गाजीपुर को छोड़ सभी सीटों पर भाजपा को जीत मिली थी। इस बार भी ये दोनों सीटें BJP के लिए किसी चुनौती से कम नहीं हैं। इसके अलावा दोस्तों, बलिया भी एक ऐसी सीट है जहां जीत बरकरार रखने के लिए BJP को तमाम समीकरणों को सेट करना पड़ रहा है। दरअसल दोस्तों, इन तीनों सीटों पर जब विधानसभा चुनाव हुआ तो 15 विधानसभा सीटों में से सिर्फ दो सीटों पर ही BJP जीती थी, बाकी बची सारी सीटें विपक्ष के खाते में चली गई थी।
दोस्तों, गाजीपुर की बात करें तो यहां एक भी विधानसभा सीट नहीं जीत सकी थी भाजपा। घोसी लोकसभा क्षेत्र में शामिल पांच विधानसभा सीटों में से सिर्फ एक मधुबन में बीजेपी ने जीत दर्ज की थी। दो सीटों पर samajwadi party, एक सीट 2022 में सपा गठबंधन में रही सुभाषपा और एक सीट बीएसपी के खाते में गई थी। दोस्तों, यहीं अगर आप बलिया की बात करें, उसके आंकड़े देखें तो यहां भी बीजेपी को सिर्फ शहर की सीट पर जीत हासिल हुई थी, बाकी बची तीन सीटों पर सपा का कब्जा था और एक सुभाषपा ने जीती थी। ऐसे में दोस्तों, एक तरफ तो इन तीन सीटों में से दो सीटों पर पिछली बार लोकसभा चुनाव में विपक्ष का कब्जा था, वहीं 2022 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को इन सीटों पर भारी नुकसान उठाना पड़ा था। तो सातवें चरण की इन तीन सीटों पर बीजेपी की राह बहुत कांटों भरी दिखाई दे रही है। आइए दोस्तों, जल्दी से इन तीनों सीटों का समीकरण एक एक करके समझ लेते हैं कि आज की तारीख में इन तीनों सीटों पर आखिर क्या है चुनावी समीकरण। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों गाजीपुर लोकसभा सीट की। गाजीपुर लोकसभा सीट पर मुकाबला बेहद दिलचस्प होता दिखाई दे रहा है। यहां से सपा ने बीएसपी छोड़कर आए सांसद अफजाल अंसारी को प्रत्याशी बनाया है, जबकि बीजेपी की अगर हम बात करते हैं तो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के करीबी पारसनाथ राय को टिकट दिया गया है। वहीं बीएसपी ने डॉक्टर उमेश कुमार सिंह को प्रत्याशी बनाया है। मुख्तार अंसारी की मौत के बाद ये पहला चुनाव होने जा रहा है दोस्तों। अब देखना यह होगा कि अफजाल अंसारी को उनके भाई की मौत के बाद क्या सहानुभूति वोट मिलता है। गाजीपुर सीट पर पिछला चुनाव बीजेपी के मनोज सिन्हा अफजाल अंसारी से हार गए थे। इस सीट पर दोस्तों यादव वोटर्स की संख्या सबसे ज्यादा बताई जाती है। यहां राजपूत, कुशवाहा, बिंद, वैश्य और मुस्लिम समुदाय ऐसे हैं जिनकी अपनी अपनी संख्या डेढ़ से दो लाख के आसपास है। चलिए दोस्तों, अब जल्दी से समझ लेते हैं घोसी लोकसभा सीट का समीकरण। पिछले चुनाव में दोस्तों भाजपा को यहां से हार का सामना करना पड़ा था। बीजेपी ने घोसी सीट अपने सहयोगी सुभाषपा को दे दी है और यहां से सुभाषपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर के बेटे अरविंद राजभर चुनाव लड़ रहे हैं। samajwadi party ने राजीव राय को उम्मीदवार बनाया है। बीएसपी ने यहां से दो बार के सांसद रह चुके बालकृष्ण चौहान पर दांव लगाया है। इस सीट पर दोस्तों ओम प्रकाश राजभर की साख दांव पर लगी हुई है। जी हां, इज्जत दांव पर लगी हुई है। घोसी सीट पर जातीय समीकरण की अगर हम बात करते हैं तो सबसे ज्यादा दलित मतदाता हैं। एक अनुमान लगाया जा रहा है कि यहां अनुसूचित जाति के करीब पांच लाख मतदाता हैं। इसके बाद मुस्लिम तीन लाख पचास हजार के आसपास हैं। यादव वोटर्स की अगर हम बात करते हैं तो ढाई लाख है। चौहान वोटर्स की बात करते हैं तो दो लाख तीस हजार के आसपास है। राजभर करीब दो लाख के आसपास है। इसके अलावा वैश्य, मौर्य और राजपूत एक एक लाख हैं। ब्राह्मण, निषाद और भूमिहार मतदाताओं की संख्या एक एक लाख बताई जा रही है।
तो ये है दोस्तों घोसी लोकसभा सीट का पूरा समीकरण। अब आ जाते हैं तीसरी लोकसभा सीट पर, यानी कि बलिया का समीकरण आज की डेट में क्या है, जल्दी से जान लेते हैं। बलिया सीट पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर की सियासी जमीन मानी जाती है। पिछली बार इस सीट से बीजेपी को जीत मिली। भाजपा ने इस बार चंद्रशेखर के बेटे नीरज शेखर को मैदान में उतारा। वहीं samajwadi party अपनी खोई हुई सीट को अब पाने के लिए सनातन पांडे पर दांव खेल चुकी है, जबकि बीएसपी ने यादव कार्ड खेला है और यहां से लल्लन सिंह यादव को टिकट दिया है। बलिया सीट पर सबसे ज्यादा करीब तीन लाख ब्राह्मण वोटर हैं दोस्तों। दोस्तों इसके बाद ढाई ढाई लाख यादव और राजपूत और दलित वोटर हैं और मुस्लिम वोटर भी लगभग एक लाख बताए जा रहे हैं। तो दोस्तों ये पूरा समीकरण है जो हमने आपको समझाने की कोशिश की है कि सातवें चरण में तेरह लोकसभा सीटें आती हैं जिस पर मतदान हो रहा है और उनमें से ये तीन सीटें भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें पैदा जरूर हो रही हैं इन तीन सीटों पर। पिछली बार का चुनाव अगर हम देखें दो हज़ार उन्नीस का, तो इन तीन सीटों में से दो सीटें विपक्ष के खाते में गई थी। दो हज़ार बाईस का विधानसभा चुनाव देखें तो पंद्रह विधानसभा सीटें आती हैं जिसमें से केवल दो सीटें भारतीय जनता पार्टी के खाते में गई थी, बाकी तेरह सीटों पर विपक्ष ने कब्जा जमाया था। तो ऐसे में ये सीटें, ये, ये पूरा क्षेत्र जो है तीन सीटों का, वहां पर भारतीय जनता पार्टी मुश्किल में जरूर दिखाई दे रही है। दोस्तों बहुत शुक्रिया।